जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, Russia के तरफ से अब नामुमकिन को मुमकिन करने के तरफ आगे बढ़ा जा रहा है और Russia के न्यूज रिपोर्टों को अगर देखें तो आपको पता चलेगा कि जो बात Russia कह रहा है इसे अब तक नामुमकिन ही माना जा रहा है। दोस्तों, मैं यहाँ पे Russia का नया hypersonic interceptor aircraft P A K D A के बारे में बात कर रहा हूँ और इन एयरक्राफ्टों को लेकर Russia की तरफ से दावा किया जा रहा है कि इसका स्पीड हाइपरसोनिक होगा और ये हाइपरसोनिक मिसाइलों को भी इंटरसेप्ट कर पाएगा और हवा में मार गिरा पाएगा। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Russia के इन फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में बताऊंगा, साथ में इसका स्पीड, इसका कैपेबिलिटी और कब तक बन के ये रशियन फोर्सेस में शामिल होगा उसके ऊपर भी जानकारी दूंगा। तो जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, Russia की तरफ से अपने supersonic interceptor MiG 31 को रिप्लेस करने के लिए नया जनरेशन के या फिर 6th generation के stealth interceptor के ऊपर काम किया जा रहा है। रशियन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस प्रोजेक्ट का कोड नेम PAK DA है, जबकि एयरक्राफ्ट को mig 41 के नाम से भी जाना जाएगा। इन एयरक्राफ्टों को डिजाइन करने वाले Mikoyan ग्रुप के मुताबिक एयरक्राफ्टों के ऊपर काम 2013 से ही शुरू कर दिया गया था और रशियन मीडिया के बातों को माने तो इन एयरक्राफ्टों के पास करीबन मार्क 5 के स्पीड से उड़ान भरने का क्षमता होगा। दोस्तों, मार्क 5 का स्पीड हाइपरसोनिक स्पीड के नाम से भी जाना जाता है और अब तक के दुनिया के फास्टेस्ट एयरक्राफ्टों को देखे तो दुनिया का सबसे तेज गति वाला एयरक्राफ्ट है अमेरिका के S R seventy one Blackbird. और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों का भी स्पीड हाइपरसोनिक तक तो नहीं है, पर यह करीबन 3.32 मार्क की स्पीड से उड़ान भर सकता है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को interceptor या फिर हथियार के तहत इस्तेमाल करना पॉसिबल नहीं है, बल्कि सिर्फ एक रिकॉनेसेंस एयरक्राफ्ट के हिसाब से इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। जबकि Mikoyan कॉर्पोरेशन का यह भी कहना है कि mig 41 खाली हाइपरसोनिक रफ्तार से उड़ेगा नहीं, बल्कि यह हाइपरसोनिक मिसाइलों को हवा में ध्वस्त भी कर पाएगा। वहीं पे दूसरी तरफ Russia के अब तक सबसे तेज गति वाला एयरक्राफ्टों को भी देखे तो उनका भी रफ्तार इसके बराबर का नहीं है। Russia द्वारा इससे पहले बनाया हुआ mig 25 और mig 31 एयरक्राफ्टों को supersonic interceptor कहा जाता है और इन एयरक्राफ्टों का भी मैक्सिमम स्पीड मार्क 8.3 है। तो दोस्तों, आप लोग इससे ही समझ सकते होंगे कि Russia की तरफ से जो mig 41 बनाया जा रहा है वो कितना घातक एयरक्राफ्ट होगा। दोस्तों, Russia के इन पुराने एयरक्राफ्टों को, मतलब Russia के mig 31 एयरक्राफ्टों को रिटायर करने के लिए अभी से ही सोच विचार किया जा रहा है। इवन इन एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट प्रोग्राम को ही mig 41 एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के बेसिक कारण भी माना जा रहा है। इवन रिपोर्ट तो ये भी है कि Russia अपने mig 31 एयरक्राफ्टों को 2028 से ही रिप्लेस करना शुरू कर देगा। और दोस्तों, इसका मतलब ये भी है कि mig 41 एयरक्राफ्टों को शायद 2028 या उससे पहले ही तैयार कर लिया जाए। 2017 के Russia के एक एयर शो में mig 41 को लेकर Mikoyan कॉर्पोरेशन की तरफ से कुछ खुलासा भी किया गया था। दोस्तों, उस समय के खुलासे के मुताबिक mig 41 को बाद में एक अनमैन कॉन्सेप्ट के तहत भी देखा जाएगा, लेकिन बेसिकली ये एक टोटली नया जनरेशन का फाइटर एयरक्राफ्ट होगा। इन एयरक्राफ्टों को फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के साथ भी तुलना करना सही नहीं होगा, क्योंकि ये फिफ्थ जनरेशन से भी आगे का टेक्नोलॉजी है। रशियन न्यूज एजेंसीज के बातों को माने तो इन एयरक्राफ्टों को बेसिकली रशियन बॉर्डर को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया जा रहा है, खास करके अभी जो अमेरिका द्वारा हाइपरसोनिक मिसाइलों का डेवलपमेंट हो रहा है उसे ही काउंटर करने के लिए डिजाइन किया जा रहा है। इन एयरक्राफ्टों के पास हाइपरसोनिक मिसाइलों को काउंटर करने के लिए मिसाइल और अन्य हथियार होगा, जबकि मिसाइल के अलावा सब मिसाइल मतलब मिसाइल को दो पार्ट में डिवाइड करके अलग अलग मिसाइलों को काउंटर करने का क्षमता भी उन मिसाइलों के पास होगा। रशियन न्यूज़ एजेंसी के बातों को माने तो इन एयरक्राफ्टों के फंक्शनलिटी भी अब तक के कोई भी एयरक्राफ्टों के तुलना में काफ़ी आगे होगा। खास करके जब भी कोई मिसाइल या एयरक्राफ्ट को इंटरसेप्ट करना होगा तो सबसे पहले ग्राउंड बेस्ड राडार और हवा में उड़ने वाले एवेक्स एयरक्राफ्टों के द्वारा उसे इंटरसेप्ट किया जाएगा। इंटरसेप्शन के बाद mig 41 एयरक्राफ्टों का काम शुरू होगा और इन mig 41 aircraft अपने हाइपरसोनिक रफ्तार का इस्तेमाल करके इन मिसाइलों का पीछा करेगा। मिसाइलों को अपने रेंज में लाने के बाद mig 41 द्वारा जो मिसाइलों को दागा जाएगा, वो हाइपरसोनिक इनकमिंग मिसाइलों को तो मार गिराएगा और अगर हाइपरसोनिक मिसाइलों के पास एम मतलब मल्टीपल वॉरहेड वाला कॉन्सेप्ट रहेगा तो उसे भी मार गिराने के लिए mig 41 के द्वारा दागा गया मिसाइलों को भी दो टुकड़े में या उससे ज़्यादा टुकड़े में डिवाइड किया जा सकता है। दोस्तों, इसके अलावा हाइपरसोनिक मिसाइलों को मार गिराने के लिए mig 41 के पास एंटी मिसाइल लेजर जैसे हथियार भी होगा। इवन बैलिस्टिक मिसाइलों को काउंटर करने के लिए ये एयरक्राफ्ट काफ़ी ज़्यादा हाई ऑल्टीट्यूड तक उड़ान भर सकता है। इवन इन एयरक्राफ्टों के ऑल्टीट्यूड को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि ये नियर द स्पेस मतलब स्पेस के नज़दीक तक उड़ान भर सकता है, जबकि कहीं कहीं पे इसे लेकर यह भी दावा किया जा रहा है कि mig 41 एयरक्राफ्टों को स्पेस में भी ऑपरेट किया जा सकता है। दोस्तों mig 41 द्वारा जो mig 31 को रिप्लेस किया जाएगा, इसे एक supersonic interceptor aircraft के हिसाब से डिज़ाइन किया गया था और यह सोवियत यूनियन के जमाने में 1980s में बनाया गया था। इन एयरक्राफ्टों के पास दुश्मन के supersonic मिसाइल और supersonic एयरक्राफ्टों को मार गिराने का क्षमता है, जबकि यह हाई ऑल्टीट्यूड और लो ऑल्टीट्यूड दोनों ही सिचुएशन में ऑपरेट कर सकता है। mig 41 को लेकर जहाँ पे इसका हाई ऑल्टीट्यूड कैपेबिलिटी का खुलासा तो किया गया है, लेकिन इसका लो ऑल्टीट्यूड कैपेबिलिटी क्या होगा उसके बारे में अब तक कोई जानकारी नहीं दिया गया। एयरक्राफ्टों के डिज़ाइन और डेवलप के बारे में यह भी खुलासा किया गया है कि एयरक्राफ्टों के ऊपर काम बहुत हद तक खत्म हो चुका है। 2025 में एयरक्राफ्टों को दुनिया के सामने लाया जाने का संभावनाएँ हैं, जबकि 2030 तक ये रशियन एयरफोर्सेज में बड़े संख्या में इस्तेमाल लायक बना भी लिया जाएगा। दोस्तों, माना तो ये भी जा रहा है कि Russia इन एयरक्राफ्टों के लिए कुछ अत्याधुनिक हथियारों का भी डेवलपमेंट कर रहा है, क्योंकि सिक्स जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों में 6th generation के हथियार होना ही ज़रूरी है। इसके अलावा mig 41 के स्पीड को लेकर जो दावा किया जा रहा है, वो अगर सही हुआ तो इसमें नॉर्मल हथियारों का इस्तेमाल तो कतई पॉसिबल नहीं होगा। दोस्तों, माना तो ये भी जा रहा है कि नॉर्मल हथियारों में शायद इसमें आर थर्टी सेवन जैसे hypersonic long range air to air मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों, ये वही मिसाइल है जिसे लेके Russia की तरफ़ से दावा यह भी किया जाता है कि ये किसी भी एयरक्राफ्ट को किसी भी दूरी से किसी भी सिचुएशन में मार गिरा सकता है। और दोस्तों, ये हाइपरसोनिक रफ्तार होने के वजह से ये हाइपरसोनिक मिसाइलों को भी इंटरसेप्ट कर पाएगा। दोस्तों mig 41 का जो नेक्स्ट वर्जन मतलब अनमैन वर्जन के बारे में कहा जा रहा है, उसे लेके भी हाल ही में खुलासा ये हुआ है कि ये अनमैन वर्जन के डिज़ाइन कॉन्सेप्ट के ऊपर 2019 से ही काम शुरू कर दिया गया है। mig 41 प्रोजेक्ट को अगर देखे तो ये बहुत पुराना प्रोजेक्ट है और इन प्रोजेक्ट में कई बार कई सारा तब्दीली भी लाया गया, जबकि पहले इस प्रोजेक्ट को एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के कॉन्सेप्ट के तहत ही देखा जा रहा था, लेकिन Russia के S U fifty seven fighter aircraft तैयार होने के बाद इस कॉन्सेप्ट को फिफ्थ जनरेशन से सिक्स जनरेशन में कन्वर्ट किया गया। दोस्तों, अब सवाल ये भी उठता है कि Russia की तरफ़ से अगर इन एयरक्राफ्टों को इतना हाई स्पीड के लिए डिज़ाइन किया जा रहा है तो इसमें कौन सा इंजनों का इस्तेमाल किया जाएगा? फ़िलहाल तो कहा जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों का जो पहला इनिशियल वर्जन या प्रोटोटाइप बनेगा, उसमें सुखोई 57 में इस्तेमाल होने वाला इंजनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। मतलब Izdeliye थर्टी जो इंजन को लेके Russia का ये भी दावा है कि यह दुनिया का सबसे बेहतरीन और सबसे पावरफुल इंजनों में एक है। साथ में सवाल ये भी उठता है कि इतना हाई स्पीड में क्या सच में पायलट के साथ एयरक्राफ्टों को ऑपरेट किया जा सकता है? दोस्तों, एक तरीके से अगर देखें तो supersonic रफ्तार में ही फाइटर एयरक्राफ्टों में पायलटों के लिए कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बन जाता है, खास करके जी फोर्स के दबाव और एयरक्राफ्टों के मैन्यूवरेबिलिटी से पैदा हुए टर्बुलेंस का प्रभाव। जबकि ये रफ्तार अगर हाइपरसोनिक तक लिया जाता है तो ये जी फोर्स का दबाव भी काफ़ी गुना बढ़ जाएगा। मतलब इसके लिए यह भी ज़रूरी है कि कुछ एंटी जी इक्विपमेंटों का डेवलपमेंट किया जाए ताकि पायलट इतना हाई स्पीड में भी बेहोश ना हो जाए। इवन माना तो ये जाता है कि ज़्यादा जी फोर्स के दबाव से पायलट अपना होशो हवास खो सकते हैं और उस दरमियान एयरक्राफ्ट हादसे का शिकार भी बन सकते हैं। पर हाल ही के दिनों में अत्याधुनिक ट्रेनिंग प्रोग्राम और पायलटों के फिटनेस इन चैलेंजों को ऑलरेडी काउंटर कर चुके हैं। लेकिन मार्क फाइव तक रफ्तार को तो ट्रेनिंग प्रोग्राम या फिर फ़िज़िकल फिटनेस भी काउंटर नहीं कर सकता। दोस्तों, इसके लिए ऑब्वियसली Russia की तरफ़ से नया टेक्नोलॉजी को बनाने का भी प्रयास किया जा रहा हो, खास करके एंटी जी इक्विपमेंट जो पायलटों को जी फोर्स के दबाव से बाहर रखे ताकि पायलट हाइपरसोनिक रफ्तार को भी झेल पाए। और दोस्तों, अगर ऐसा इक्विपमेंटों को बनाया जाना संभव हो पाता है तो आने वाले समय में फाइटर एयरक्राफ्ट सिर्फ़ फाइव मार्क के स्पीड से ही नहीं उड़ान भरेगा, बल्कि इससे कई गुना रफ्तार से इन एयरक्राफ्टों को एटमोस्फियर के अंदर ही और पृथ्वी के जी फोर्स के अंदर ही फ्लाई करना संभव हो पाएगा। पर साथ ही साथ ये भी सवाल है कि अगर Russia ऐसे इक्विपमेंटों को बनाने में सफल हो रहा है तो फिर क्यों अनमैन वर्जन को लेकर Russia की तरफ़ से अभी से ही काम किया जा रहा है। पर फाइनली देखना यह है कि Russia इन प्रोजेक्टों को किस तरीके से कंप्लीट करने में सफलता हासिल करता है या फिर पहले के सोवियत यूनियन के जमाने के प्रोजेक्टों के जैसे ही ये भी Russia का एक सपना ही रह जाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।